हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आरती आप सभी का अपने परिवार Physics Guru पर हार्दिक स्वागत करती हूँ, जहाँ पर हम पढ़ते हैं ग्रेजुएशन के लिए केमिस्ट्री और फिजिक्स। और आज की क्लास है bsc 2nd ईयर स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें आपकी बुक चल रही है Physical Chemistry। तो Physical Chemistry में हमारी यूनिट 4 के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, जो है आपकी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री फर्स्ट। तो इस यूनिट में हम हमारी अब से पहले जो लास्ट टर्न है उस पर हमने पीएच स्केल और पीओएच स्केल के बारे में डिस्कस किया था, और हम इसमें सॉल्युबिलिटी और Solubility Product के बारे में भी एक्सप्लेन कर चुके थे कि सॉल्युबिलिटी और Solubility Product क्या होते हैं, उनकी डेफिनेशन के बारे में बता चुके थे। अब हम इसमें आगे बात करेंगे सॉल्युबिलिटी और Solubility Product में इनके बीच के डिफरेंस के बारे में बात करेंगे कि इनके बीच में डिफरेंस क्या है। देखो, सबसे पहला डिफरेंस तो इनकी डेफिनेशन ही है। अगर मैं आपको डेफिनेशन में बोलूँ सॉल्युबिलिटी क्या होती है, सॉल्युबिलिटी वो मैक्सिमम क्वांटिटी है सॉल्यूट की जो किसमें सॉल्वेंट में डिसॉल्व होकर एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनाती है और उसको ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। और Solubility Product क्या था? Solubility Product वो था कि जो वे सॉल्यूट होते हैं, सॉल्यूट सॉल्वेंट में डिसॉल्व होकर आयंस बनाते हैं और आयंस की जो क्या होती है, प्रोडक्ट होती है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर, वो आपकी Solubility Product कही जाती है, जिसको के एस पी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो solubility can be represented by gram per litre या mole per litre, whereas K S P is unitless. अगर हम यूनिट की बात करें तो ग्राम पर लीटर होती है किसकी, सॉल्युबिलिटी की, मोल पर लीटर सॉल्युबिलिटी की, और, अ, Solubility Product की कोई यूनिट नहीं होती है। सॉल्युबिलिटी टेम्परेचर डिपेंड, डिपेंडेंट होता है, जबकि के एस पी टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होता है। ठीक है, आगे देखिए इसमें ये है हमारे यहाँ से डिफरेंस। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, वरना इसमें आप अपनी तरफ से भी लिख सकते हैं। आगे देखिए relation between solubility and Solubility Product। यहाँ पे हमारे कुछ रिलेशन है सॉल्युबिलिटी और Solubility Product, यानी कि के एस पी और एस के बीच में हम कुछ रिलेशंस फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर कुछ पार्ट्स में हमने इसको डिवाइड किया है। देखो relation between K S P and S depend on the nature of solute. Solute की नेचर पर हमने इसको कुछ पॉसिबल पार्ट्स में, 4 से 5 पार्ट में हमने इसको डिवाइड किया। एक एक करके सारे पार्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। बहुत ईजी है, बिल्कुल भी टिपिकल नहीं है, बस आपकी कैलकुलेशन थोड़ी ठीक होनी चाहिए। कैलकुलेशन, मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी ज़्यादा नहीं है, बस फॉर्मूले हैं और कुछ नहीं है। फॉर्मूले भी नहीं कह सकते इनको, बस आपको फॉर्मेट याद रखना है और कुछ नहीं करना। जैसे आपका फर्स्ट हो गया A B type. A B type यानी कि वन रेशो वन टाइप अगर आपके दिए हो, जैसे आपके कंपाउंड इस तरह से दिए हो, ए जी सी एल दिया हो, ए जी एफ सी यू सी एल या और भी कोई कंपाउंड जो आपके वन रेशो वन में दिए गए हों वो आपके इसमें आ सकते हैं। वे एस टाइप के कंपाउंड कैसे डिसोसिएट होंगे, कुछ इस तरह से डिसोसिएट होंगे। ए बी किसमें डिसोसिएट होगा, ए प्लस आयन और बी माइनस आयन बनेगा। तो ये सिंगल सिंगल आयन है, तो इसको किससे रिप्रेजेंट किया है हमने, एस से रिप्रेजेंट किया है। किससे, एस से रिप्रेजेंट किया है। अब आप जानते हो यहाँ पर हमने क्या लगाना है, एक्टिव मास का लॉ लगाना है, mass law of mass action या, अ, एक्टिव मास का लॉ लगाना है।
ठीक है, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट करेंगे, बिल्कुल ऐसे ही करना है आपको। अब यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से लाना है आपको इसमें थोड़ा सा चेंज। क्या चेंज लाना है आपको, यहाँ पर के एस पी और एस के बीच में रिलेशन चाहिए। तो के एस पी बनाने के लिए आप क्या करोगे बताओ, जो प्रोडक्ट वाले हैं वो आप के की साइड ले जाओगे, जो प्रोडक्ट वाले हैं वो एक साइड आ जाएंगे और जो क्या है सिंगल सिंगल आयंस है वो अपनी जगह पर इस तरह से बने रहेंगे। तो यहाँ से आप क्या करोगे, ये इधर आ जाएगा तो ये इस फॉर्मेट में बन जाएगा। अब आपको वैल्यूज रखनी है। ये क्या है, के एस पी होता है, यहाँ पर आयंस की क्या हो रही है, प्रोडक्ट हो रही है। यहाँ पर ये देखो आयंस की क्या है, प्रोडक्ट है, कंबाइंड फॉर्म में है, और इनकी वैल्यूज क्या है, इनकी वैल्यूज ये दी हुई है एस एस, तो एस इंटू एस क्या हो जाएगा, एस स्क्वायर हो जाएगा। बस ये हो गया फर्स्ट रिलेशन, के एस पी और एस के बीच में फर्स्ट रिलेशन आपका ये फाइंड हो गया है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं अभी तो ले सकते हैं। यहाँ से चलिए थोड़ा सा और जूम इन कर देती हूँ, फिर आप कहोगे कि क्लियर नहीं आता है। चलो स्क्रीनशॉट ले लो, आप तो ले सकते हो। ये हो गया यहाँ से। आगे देखो इसमें, आगे है इसमें सेकंड टाइप। सेकंड टाइप भी बिल्कुल इसी तरीके से है, बस इसमें क्या लेना है हमें, ए बी टू टाइप या ए टू बी टाइप, जो आपका किस में होना चाहिए, वन रेशो टू टाइप में या टू रेशो वन टाइप में। जैसे आपके कंपाउंड हो गए C F two, P B C L two, H G C L two, इस टाइप के कंपाउंड जो हो गए वो इसमें इंक्लूड होते हैं। ऐसे कंपाउंड का डिसोसिएशन कैसे होगा, ए प्लस टू और टू बी माइनस में होगा। तो यहाँ से आप एस की वैल्यू कैसे रखोगे, ये सिंगल एस है, अब यहाँ पर टू है तो इसके एस के साथ यहाँ पर टू जुड़ जाएगा। एम एक्टिव मास का लॉ लगाओगे, यहाँ पे आपका क्या होगा, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट आ जाएगी। अब ये जो ये वाला जो टू है ना बेटा, ये वाला जो टू है ना, ये पावर में पहुंच जाएगा, ये तो आप जानते हो पावर में पहुंच जाएगा। अब आगे आपको क्या करना है, आगे आपको बिल्कुल यही करना है जैसे पहले किया था। ये आपका इसकी मल्टीप्लाई में चला जाएगा और इनकी ये आपके ऐसे के ऐसे ही रहेंगे और फिर आपको इनकी वैल्यूज़ रखनी है। ये आ गए यहाँ पर, ये प्रोडक्ट में आ गया, ये इधर आ गया, फिर वैल्यूज रखोगे, ये के एस पी होता है, ये एस और ये टू एस का स्क्वायर। अब ये टू एस का स्क्वायर क्यों है बेटा, बी माइनस की वैल्यू जो है हमारी यहाँ से, ये देखो बी माइनस की वैल्यू यहाँ पर हमारी कितनी दी हुई है, यहाँ पर एस दी हुई है, यहाँ पर ये दी हुई है, वैल्यू दी हुई है। अब यहाँ से इसका भी क्या दिया हुआ है, स्क्वायर दिया हुआ है, तो यहाँ पर टू एस का स्क्वायर आ जाएगा। फिर इसको जब आप सॉल्व करोगे तो सॉल्व करना बिल्कुल आसान है, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, एस का स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ से क्या आ जाएंगे फोर बाहर और एस स्क्वायर ये और एस ये, तो यहाँ से एस क्यूब आ जाएगा। यहाँ से आप सेकंड पार्ट का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये हो गया, स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर ये हो जाता है।
थर्ड पार्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए थर्ड पार्ट देखते हैं। बिल्कुल सेम यही तरीका है और कोई तरीका नहीं है, सारे पार्ट्स के बारे में इसी तरीके से होगा। वन रेशो थ्री टाइप में example F E C L three, A L C L three और भी बहुत सारे एग्जाम्पल इसमें हो सकते हैं, जैसे ए बी थ्री टाइप या ए थ्री बी टाइप। ऐसे टाइप्स के कंपाउंड का डिसोसिएशन कुछ इस तरह से होगा, प्लस थ्री आएगा आयन और यहाँ पर थ्री बी माइनस आयन आ जाएगा। एक्टिव मास का लॉ लगाओगे, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट करोगे, ये इसकी मल्टीप्लाई में जाएगा, फिर इसकी वैल्यू के एस वी और इनकी वैल्यूज़ ये दी हुई है, यहाँ पर कहाँ दी हुई है, ये दी हुई, किसकी वैल्यूज़, इनकी वैल्यूज़, ठीक है। वैल्यूज़ रखोगे, सॉल्व करोगे, बिल्कुल सॉल्व करोगे और आंसर आ जाएगा। थ्री का क्यूब कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन, और एस का क्यूब यहाँ पर दिया हुआ है और एक एस यहाँ पर, तो यहाँ पर ट्वेंटी सेवन एस फोर, इनके बीच में रिलेशन आ गया अगर वन रेशो थ्री में दिया हुआ हो। आगे देखिए, आगे अगर इस टाइप में कोई दिया हो A two B two type, यानी कि टू रेशो टू में टाइप का दिया हुआ हो, जैसे A G C L two, C U C L two, C U two C L two होते हैं, तो इस टाइप का डिसोसिएशन आप ऐसे करोगे। बेटा डिसोसिएशन करना बहुत ईजी है, मैं आपको बहुत स्पीडली इसलिए करा रही हूँ ये क्योंकि ये बहुत ही बच्चों वाली चीज़ है, बच्चों का खेल है, ये बहुत आसानी से हो जाते हैं। एक्टिव मास का लॉ लगाओगे, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट करोगे, ये मल्टीप्लाई इधर होगी, फिर आपको इनकी सिंगल सिंगल वैल्यूज़ रखनी है और उसके बाद आपने सॉल्व कर देना है। ये आ गया यहाँ से सिंगल सिंगल वैल्यूज रखोगे, two S two S square square कर दोगे तो इसका फोर हो जाएगा, इसका फोर हो जाएगा, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। अब फिर यहाँ से आप क्या करोगे, एस और एस, एस स्क्वायर ये एस स्क्वायर ये, तो एस फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो, आगे इसमें फिफ्थ है, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो आप इसका थर्ड वाले का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, थर्ड वाले का स्क्रीनशॉट, फोर्थ, ये आ गया यहाँ से आपका फोर्थ। फिफ्थ की तरफ चलते हैं, फिफ्थ क्या दिया हुआ है यहाँ से, फिफ्थ है आपका A two B three type या A three B two type, इस टाइप में, यानी कि तीन रेशो दो में या दो रेशो दो अनुपात तीन में, तीन अनुपात दो या दो अनुपात तीन, इस टाइप में दिया हो। जैसे आपके कंपाउंड क्या है, C A two P O four का ट्वाइस या B I two S I three का ट्वाइस, इस टाइप के जो एग्जाम्पल्स हैं इस टाइप में आ सकते हैं। इनका डिसोसिएशन करोगे तो कुछ इस तरह से डिसोसिएट होंगे। अब ये यहाँ पर चार्ज कैसे आ रहे हैं बेटा, ये जो आपके कंपाउंड है ना, ये बेस्ट एग्जाम्पल दिए हैं, इनकी वैलेंसी के बेसिस पर आप यहाँ पर चार्ज बैलेंस कर सकते हो, या बहुत ही आसान है, इनके नंबर पर बैलेंस कर सकते हो, जितना इसके पास है ना इतना इस पर चार्ज पहुँचा दो, और जितना इसके पास है इतना इसके ऊपर चार्ज पहुँचा दो, बस सिंपल है। अब आपने क्या करना है, एक्टिव मास का लॉ लगाना है, वही ये प्रोडक्ट में जाएगा, फिर इनकी वैल्यूज रखनी है, सॉल्व करना है, बस हो गया। ये आ गया, यहाँ से सॉल्व करोगे वन हंड्रेड एंड एट एस की पावर फाइव आ जाएगा। यहाँ से अब आपने क्या करना है, यहाँ से अब आपको स्क्रीनशॉट लेना है, ये हो गया, इसका सॉल्यूशन हो गया।
आगे इसमें देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। आगे इसमें एक नोट दिया हुआ है, ये नोट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना बस आप। If solubility is given is gram per litre, अगर सॉल्युबिलिटी ग्राम पर लीटर में दी गई हो, इसकी यूनिट की बात चल रही है यहाँ पर, अगर इसकी यूनिट ग्राम पर लीटर में दी हुई हो, सॉल्युबिलिटी ग्राम पर लीटर में दी है क्वेश्चन में, then it should be divided by molar mass of compound to convert it into mole per litre and then it is use. तब आपको उसमें क्या करना होगा, मोल मॉलिक्यूलर मास में कन्वर्ट करना होगा। मॉलिक्यूलर मास में कन्वर्ट करके उसको मोल पर लीटर में बदल जाएगा। और फिर मॉलिक्यूलर, बेटा देखो, अगर आपको यूनिट सॉल्युबिलिटी, देखो मैं आपको सॉल्युबिलिटी दिखाती हूँ, बिल्कुल भी कंफ्यूज होने वाली चीज़ नहीं है। इसमें आ गए सॉल्युबिलिटी, ये रही, देखो ग्राम पर लीटर और मोल पर लीटर इसकी यूनिट दी है ना, अगर ग्राम पर लीटर में यूनिट दी हो ना तो आप उसको मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड कर देना। किससे करोगे, मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड करोगे और फिर वो मोल पर लीटर में चेंज हो जाएगी, तब इसमें यूज़ करना है, ग्राम पर लीटर में यूज़ नहीं करना इसको, ठीक है। चलिए आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन दिया है, ये आप इसका नोट का स्क्रीनशॉट ले लीजिए अभी, बिल्कुल अभी याद रखना इसको। सॉल्युबिलिटी जो है सी ए एफ टू की पानी में वो इतनी है, टू की power four mole per litre. Calculate its solubility product, और उसका Solubility Product फाइंड करना है, यानी कि के एस पी फाइंड करना है, ठीक है। बहुत आसान है, कर सकते हैं। कैसे करोगे, ऐसे करोगे, ये आपने जो फाइंड किया ना रिलेशन, इसकी हेल्प से करोगे। अब आपने यहाँ पर देखना है कौन से टाइप का दिया हुआ है, यानी कि सी ए एफ टू टाइप का दिया हुआ है, यानी कि वन रेशो टू टाइप का, यानी कि ए बी टू टाइप का दिया है। रिलेशन निकाला था ना अभी, क्या आया था, फोर एस की पावर थ्री आया था, बस एस की वैल्यू आपको आपको दी हुई है, वैल्यूज पुट करो, हो गया सॉल्व। इसी तरीके से ये दिया है, ये वाला क्वेश्चन देख लो, ये थोड़ा सा टिपिकल है, इसमें थोड़े से चेंज है। सॉल्युबिलिटी जो है ए जी सी एल की पानी में वो दी हुई है one point four three five into ten to the power three gram per litre में दी हुई है, और उसकी Solubility Product यानी कि के एस पी फाइंड करना है। कैसे करोगे, मैंने आपको बताया था ग्राम पर लीटर में दी हो तो उसने ऐसे यूज़ नहीं करना है, उसको आपको किसमें मोल पर लीटर में चेंज करना है। तो मॉलिक्यूलर मास निकालोगे ए जी सी एल के लिए, मॉलिक्यूलर मास 143.5 आएगा, इसको डिवाइड करोगे, सॉल्व कर लोगे तो यहाँ पे आपकी सॉल्युबिलिटी जो होगी ए जी सी एल की मोल पर लीटर में आ जाएगी ten to the power five. फिर आपको क्या करना है, आपको डिसोसिएशन करना है और डिसोसिएशन करके इसको इसी तरीके से फाइंड कर लो। देखो या तो वन रेशो वन है डायरेक्ट लिख सकते हो, या फिर इस तरह से डिसोसिएशन करके सॉल्व करके भी कर सकते हो, ठीक है। एस की वैल्यू होगी ten to the power five, values put रखो, पुट करो ten to the power minus ten, इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये हो गया यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन ये हो गया।
फिर इससे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपका, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। एप्लीकेशन जो है Solubility Product की एप्लीकेशन के बारे में डिस्कस किया हुआ है। It can be used in measurement of solubility of less soluble soluble compound. ये जो Solubility Product है ये सिर्फ कम घुलने वाले कंपाउंड्स के लिए ही अप्लाई हो सकती है। फर्स्ट प्रॉपर फर्स्ट ये एप्लीकेशन ये हो जाती है इसकी। सेकंड में देखते हैं, it is used in measurement of mass weight of less soluble compound. वही आपको बताया, ये सिर्फ उन कंपाउंड के मास या वेट को फाइंड कर सकती है, उनकी प्रोडक्ट को फाइंड कर सकती है जो कि कम घुलते हैं, वही फर्स्ट पॉइंट है। अब आगे देखना, ये वाला पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा इसमें क्या है देखने वाली चीज़ है, नोटिस करने वाली चीज़ है। On comparing the value of ionic constant and solubility product, ionic constant पढ़ा है, Solubility Product पढ़ा है, तो इनकी वैल्यूज़ को कंपेयर करके हम सॉल्यूट की नेचर को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और वो कैसे करेंगे, दोनों की वैल्यूज़ निकालोगे और उन्हें कंपेयर करोगे, कंपेयर तो कर लोगे, अब कैसे पता करोगे, बताते हैं अब आगे। अगर Solubility Product की वैल्यू आयनिक प्रोडक्ट से कैसी होगी, ज़्यादा, Solubility Product की वैल्यू ज़्यादा होगी तब कंपाउंड सॉल्युबल फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। अगर आयनिक प्रोडक्ट की वैल्यू ज़्यादा होगी, Solubility Product की वैल्यू कम, आयनिक प्रोडक्ट की वैल्यू ज़्यादा होगी तब कंपाउंड प्रेसिपिटेट बना लेगा आसानी से। बस यही है इसकी एप्लीकेशन। इसी के साथ आपका ये सॉल्युबिलिटी और Solubility Product का टॉपिक होता है कंप्लीट। अब आप क्या करेंगे, इनका एप्लीकेशन का स्क्रीनशॉट ले लेंगे। ये यहाँ से आप पहले इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आपके आएँगे ये। अब इसके बाद आपका टॉपिक आता है इंडिकेटर। इंडिकेटर क्या है? इंडिकेटर भाई जो आपकी गाड़ी में लगे होते हैं, बाइक में लगे होते हैं, कार में लगे होते हैं, बस में लगे होते हैं, हाँ स्कूटी में लगे होते हैं कि अगर आपको कहीं मुड़ना होता है किसी मोड़ पे तो आप सबसे पहले क्या ऑन करते हो, इंडिकेटर ऑन करते हो, डायरेक्शन इंडेक्ट करते हो, वहाँ से इंडिकेट करते हो कि पीछे वाले को कभी वहाँ से एक्सीडेंट हो जाए। तो इंडिकेटर किस तरह से वर्क करता है केमिकल सब्सटेंसेस में और वो वहाँ पर क्या दिखाता है। देखो केमिकल रिएक्शन की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, तो थोड़े से केमिकल चीज़ों को लेकर पढ़ेंगे। केमिकल सब्सटेंस इंडिकेटर एक ऐसा केमिकल सब्सटेंस है जो कि रिएक्शन के एंड पॉइंट को आइडेंटिफाई करता है। केमिकल सब्सटेंस है एक टाइप का जो कि रिएक्शन के एंड पॉइंट को आइडेंटिफाई करता है, वो इंडिकेटर कहा जाता है। एंड पॉइंट से मतलब क्या है यहाँ पर कि रिएक्शन यहाँ पर ख़त्म हो रही है। Colour density of indicator has been change in different mediums. अब इंडिकेटर की बात की है तो उसमें क्या होंगे, कलर भी होंगे। बाइक कार में कैसे कलर का इंडिकेटर होता है, डार्क कलर का होता है ना, ताकि वो डार्कनेस और ब्राइटनेस दोनों में विजिबल हो, मतलब रात में भी और दिन में भी पूरी तरह से विजिबल हो, ठीक है।
Colour density of indicator जो होगी डिफरेंट मीडियम्स के लिए डिफरेंट होगी। So the so they identify the change in medium in reaction. तो जिस वजह से वो क्या कर सकते हैं, जो रिएक्शन में मीडियम में चेंजेस आते हैं, रिएक्शन के माध्यम में चेंजेस आते हैं, उसको आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे एक इंडिकेटर डार्क कलर का जो होता है वो पर्टिकुलर मीडियम के लिए होता है और उसकी पीएच वैल्यू जो होती है वो कम्प्लीटली आयोनाइज्ड की वजह से होती है। मतलब क्या है इसका? इसका मतलब बिल्कुल सिंपल है, जो आपका इंडिकेटर होता है, जो इंडिकेटर होता है डार्क कलर एक पर्टिकुलर मीडियम के लिए और उस पीएच के लिए देता है जो कम्प्लीटली आयोनाइज्ड हो जाती है। समझ में आ रहा है? पर्टिकुलर मीडियम के लिए और कम्प्लीटली आयोनाइज्ड, वो पीएच जिस पर कम्प्लीटली आयोनाइज्ड हो रहा है उसके लिए डार्क कलर देता है। इंडिकेटर क्या करता है? डार्क कलर देता है, ठीक है। तो जो जब इंडिकेटर किसी पर्टिकुलर मीडियम में, किसी पर्टिकुलर मीडियम में किसी पीएच वैल्यू पर कंप्लीटली आयोनाइज्ड होकर, किसी पीएच वैल्यू पर कंप्लीटली आयोनाइज्ड होकर एक पर्टिकुलर कलर देता है, वो आपका पीएच रेंज कही जाती है इंडिकेटर की। अभी एग्जाम्पल पढ़ेंगे, समझ में आएगा। The pH range of phenolphthalein, phenolphthalein H P H three P T H, इस तरीके से लिख लेना इसको, जो आपका फिनोफ्थलीन होता है। तो जो फिनोफ्थलीन की पीएच रेंज होती है वो आठ से दस के बीच में होती है, जिसका मतलब आठ से दस के बीच में मतलब क्या है, वो बेसिक है या एसिडिक है, बताओ। अब देखो आगे देखो, वो बात की बात है, पहले यहाँ पर देख लेते हैं। जो पीएच रेंज होती है फिनोफ्थलीन की आठ से दस के बीच होती है, इसका मतलब it is a good indicator for basic medium, जिसका मतलब क्या हुआ, फिनोफ्थलीन बेसिक मीडियम के लिए अच्छे इंडिकेटर का काम करता है। और पीएच रेंज जो होती है मिथाइल ऑरेंज की, एम ई ओ एच की, वो तीन से पाँच होती है। तो इस टाइम पे जो आपका ये होता है मिथाइल ऑरेंज, ये एसिडिक मीडियम के लिए गुड इंडिकेटर का वर्क करता है। एग्जाम्पल समझ में आ गया जिसकी पीएच रेंज क्या होती है, ठीक है। अब आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये होगी डेफिनेशन और ये हो गया एग्जाम्पल। अब इसका मैकेनिज्म करते हैं फटाफट से, ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा है। It can be explain by two hypotheses, दो थ्योरीज हैं इसमें, हाइपोथेसिस हैं, तो इनके बेसिस पर आप क्या कर सकते हो, इसके मैकेनिज्म को देख सकते हो। देखो फर्स्ट है इसमें ऑस्टवाल्ड हाइपोथेसिस। ऑस्टवाल्ड हाइपोथेसिस क्या कहती है? According to it indicator are weak acid और वीक बेस। ऑस्टवाल्ड के अकॉर्डिंग इंडिकेटर क्या होते हैं, वीक एसिड और वीक बेस होते हैं। So they will partially ionized and the degree of dissociation is used to identify their indication effect.
वीक एसिड और वीक वीक बेस हैं तो ये कैसे हो सकते हैं? पार्शियली आयोनाइज होते हैं। वीक एसिड वीक बेस जानते हो, पार्शियली आयोनाइज होते हैं। और जो उनकी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन होती है, जब पार्शियली आयोनाइज हो रहे हैं जो, और जो उनकी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन होती है वो आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन इफेक्ट का काम करती है। ठीक है, समझ में आ रहा है? जो पार्शियली आयोनाइज होंगे उनकी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन आइडेंटिफिकेशन इफेक्ट का वर्क करेंगी। ठीक है, in dissociation form the colour density of indication is very deep, so it is used for the good indicator of end point. अब देखो जो जिसमें क्या हो रहा है, डिसोसिएशन हो रहा है, जिसमें आयंस बन रहे हैं, उसमें जब जो कलर डेंसिटी बनेगी वो बहुत डार्क बनेगी। जिसमें आयंस बनेंगे उसमें कलर कैसा बनेगा, डार्क बनेगा, और डार्क कलर है तो गुड इंडिकेटर का वर्क करेगा एंड पॉइंट के लिए। पर जिसमें डिसो अनडिसोसिएटेड फॉर्म आ रही है, मतलब जिसमें डिसोसिएशन नहीं हो रहा, आयंस नहीं बन रहे, उस टाइम पे क्या होगा, कलरलेस और लाइट कलर बनेगा, जिसमें क्या होंगे, जो एक बैड इंडिकेटर का वर्क करेगा, यानी कि वो एक अच्छा इंडिकेटर नहीं है। इंडिकेटर अच्छा वो होता है जो अच्छी तरह से विजिबल हो, लाइट्स का पता लगे। जो लाइट कलर देगा या कलरलेस होगा वो एक अच्छे इंडिकेटर का वर्क नहीं करेगा। आगे इसमें एग्जाम्पल दिए हुए हैं, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आगे देखो एग्जाम्पल, मिथाइल ऑरेंज का एग्जाम्पल अभी आपको दिया था। ये कैसा है, वीक बेस है। वीक बेस है तो कुछ इस तरह से ही आपका डिसोसिएट होगा। अब देखो वीक बेस है, when base has been added in it, अगर वीक बेस में और बेस मिला दिया जाए तब उसमें क्या बनेगा, कॉमन आयन इफेक्ट ऑब्जर्व हो जाएगा, और कॉमन आयन इफेक्ट बन जाएगा तो आपका रेट ऑफ डिसोसिएशन डिक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, जब रेट ऑफ डिसोसिएशन डिक्रीज हो जाएगा आयन ही नहीं बनेंगे, जब आयन ही नहीं बनेंगे तो अनडिसोसिएटेड फॉर्म आ जाएगी, जब अनडिसोसिएट फॉर्म आ जाएगी तो ये क्या होगा, ये एक अच्छे इंडिकेटर का वर्क नहीं करेगा बेसिक मीडियम के लिए। ठीक है, आगे देखो अब इसमें ये यहाँ पर कॉमन आयन इफेक्ट दिखाया गया है, M E O H methyl orange है यहाँ पर ये, इसमें हमने क्या मिलाया है, बेस मिलाया है, यहाँ पर ओ एच माइनस आ गए, कॉमन आयन बन गए। अगर, अगर हम इसमें क्या करें, बेस में एसिड मिला दें, when it is used in acidic medium then H plus of acid will combined with O H. तब क्या होगा, अगर एसिडिक मीडियम मिला दे, एसिडिक मीडियम यानी कि मान लो हमने इसमें एच सी एल मिला देना है, तो यहाँ पर आपका क्या होगा, M E O H methyl orange जो होगा, मिथाइल ऑरेंज, तब उसमें देखो बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है, एसिडिक मीडियम मिलाओगे, एसिडिक मीडियम में क्या होगा, जो आपका H प्लस होगा एसिड का वो OH के साथ कंबाइन हो जाएगा। एम ई का OH है, ये रहा H, M E का OH है और एसिडिक मीडियम का H इसके साथ कंबाइन हो जाएगा। और जब एच ओ एच के साथ कंबाइन हो जाएगा तो ये वाटर की फॉर्म में रिमूव हो जाएगा। तो जो कंसंट्रेशन होगी H प्लस H और ओ एच की प्रोडक्ट साइड में वो डिक्रीज हो जाएगी। H और ओ एच आयन की बात कर रहे हैं तो वो प्रोडक्ट साइड में क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगी। जब वहाँ पर ईजिली डिसोसिएशन दिखाया जाएगा तो एसिडिक मीडियम के लिए वो एम ई ओ एच जो मिथाइल ऑरेंज होगा वो एक अच्छे इंडिकेटर का वर्क करेगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ ये किस तरह से हो रहा है। ये एम ई ओ एच है, यहाँ पर आपका क्या हो रहा है, एसिड मिला रहे हैं तो यहाँ पर ये क्या बना रहे हैं, एच टू ओ बना रहे हैं। तो यहाँ पर आपका क्या बन रहा है, कॉमन आयन इफेक्ट हो रहा है, नहीं हो रहा ना, तो यहाँ पर आपका डिसोसिएशन हो जाएगा और डिसोसिएशन हो जाएगा तो डार्क कलर आएगा। तो यानी कि एम ई ओ एच जो है बेसिक मीडियम में अच्छे इंडिकेटर का वर्क नहीं करता है, जबकि M E O H acidic medium में अच्छे इंडिकेटर का वर्क करता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है इसमें फिनोफ्थलीन। फिनोफ्थलीन भी क्या है, एक वीक एसिड है and it will dissociate it as follows. कैसे डिसोसिएट होगा, ये इस तरह से डिसोसिएट होगा। फिनोफ्थलीन को एच पी एच इस तरह से लिख लिया, H plus P H minus हमने यहाँ पर बना लिया। अगर वीक एसिड में हम एक और एसिड मिला दें तब कॉमन आयन इफेक्ट बनेगा। कॉमन आयन इफेक्ट होगा तो रेट ऑफ डिसोसिएशन घटेगा, रेट ऑफ डिसोसिएशन घटेगा तो यहाँ पर आपका क्या होगा, फिनोफ्थलीन में, फिनोफ्थलीन के अंदर एसिडिक मीडियम में अनडिसोसिएशन फॉर्म एग्जिस्ट करेगी। जब अनडिसोसिएशन फॉर्म बन जाएगी तो आयन ही नहीं बनेंगे, आयन नहीं बनेंगे तो एसिडिक मीडियम के लिए अच्छे इंडिकेटर का वर्क नहीं करेगा। कॉमन आयन इफेक्ट कैसे आ जाएगा, ये आ गया common ion effect, H plus है ना, कॉमन आयन इफेक्ट आ गया, हो गया बस यहाँ पे काम खत्म। अब आगे क्या है, आगे अगर हम इसमें वीक एसिड यानी कि फिनोफ्थलीन के अंदर अगर हम बेस मिलाएँ तब आपका क्या होगा, बेस का जो बेटा ओ एच होगा, बेस का जो ओ एच होगा वो कंबाइन हो जाएगा फिनोफ्थलीन के एच के साथ और वहाँ से वो वाटर की फॉर्म में रिमूव हो जाएगा। तो प्रोडक्ट साइड में क्या होगा, प्रोडक्ट साइड में आपके एच और ओ एच आयन की कंसंट्रेशन घट जाएगी। जब ओ एच और, अ, एच आयन की कंसंट्रेशन घट जाएगी तो इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड में शिफ्ट हो जाएगी, तो इस वजह से वहाँ पर डिसोसिएशन आसानी से हो सकेगा और बेसिक मीडियम के लिए फिनोफ्थलीन गुड इंडिकेटर का वर्क करने लगेगा। समझ में आ रहा है? यहाँ पर जो हम यहाँ पर बात कर रहे थे इंडिकेशन के बारे में कि कौन से के लिए कैसा इंडिकेशन का वर्क करता है, एसिडिक मीडियम के लिए कैसा करेगा कौन, बेसिक मीडियम के लिए कौन कैसा करेगा। मिथाइल ऑरेंज जो है किसके लिए, एसिडिक मीडियम के लिए अच्छा इंडिकेटर का वर्क करेगा, और फिनोफ्थलीन जो है, अ, किसके लिए गुड इंडिकेटर का वर्क करेगा, बेसिक मीडियम के लिए इंडिकेटर का वर्क करेगा। फर्स्ट मेथड आपका हो गया है जो है आपका ओस्टवाल्ड हाइपोथेसिस है, ये आपकी होती है कंप्लीट। यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये इसका एग्जाम्पल है।
स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। यहाँ पे फर्स्ट एग्जाम्पल होता है कंप्लीट, ये फिनोफ्थलीन सेकेंड एग्जाम्पल ये रहा, आगे इसमें ये दिखाया गया है। ये देखो यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ पर एच ओ एच मिला रहे हैं ना, तो यहाँ पर एच टू ओ बन रहा है, तो यहाँ पर ये दोनों क्या है, ये दोनों यहाँ से गुड इंडिकेशन का वर्क करेंगे, ठीक है। सेकंड मेथड है इसमें क्विनॉइड थ्योरी दी हुई है, बहुत आसान थ्योरी है। देखो क्विनॉइड थ्योरी में क्या है, According to it all indicators are derived from aromatic compound. Quinoid theory के अकॉर्डिंग जितने भी इंडिकेटर्स होते हैं एरोमेटिक कंपाउंड से बनाए जाते हैं और वो नेचर में टू इक्विलिब्रियम फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। और वो फॉर्म क्या है, बेंजीनॉइड है और क्विनॉइड फॉर्म है। बेंजीनॉइड फॉर्म ये होती है, पीएच वैल्यू चेंज करेंगे तो क्विनॉइड फॉर्म कुछ इस तरह से बन जाएगी, ठीक है। अब ये फॉर्म किस तरीके से इंडिकेशन का वर्क करती है, बिल्कुल आसान है ये भी। They are interconvertible and sensitive to pH. ये पीएच वैल्यू के अकॉर्डिंग वर्क करती है। जैसे एसिड में पीएच वैल्यू कितनी होती है, पाँच से, सॉरी छः से कम हो जाती है और बेस में आठ से ज़्यादा हो जाती है, आठ से चौदह हो जाती है। तो ये पीएच के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। अगर पीएच वैल्यू चेंज होती है तो ये वहाँ पर बता देती है कि वहाँ पर क्या है, एसिडिक मीडियम है या बेसिक मीडियम है, ठीक है। The the formation of these forms explain the indicator property of compound. ये फॉर्म जब बनती है ये कंपाउंड की प्रॉपर्टी को इंडिकेट कर देती है। बेंजोइड, बेंजेनॉइड स्टेज जो है स्टेबल है, कलरलेस है, जबकि क्विनॉइड फॉर्म है अनस्टेबल है और उसका एक अपना कलर है। अगर compound exist in quinoid form, अगर कंपाउंड क्विनॉइड फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा तो वो एक अच्छे इंडिकेटर का वर्क करेगा, और अगर बेंजेनॉइड की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा तो वो किसकी तरह वर्क करेगा, बैड इंडिकेटर की तरह वर्क करेगा। मतलब अच्छे इंडिकेटर का वर्क नहीं करेगा। इंडिकेटर तो वो भी है, गुड इंडिकेटर कौन होता है, जो अच्छी तरह से विजिबल होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, बेंजेनॉइड जो होगा गुड इंडिकेटर का वर्क नहीं करेगा, जबकि आपका क्विनॉइड जो होगा गुड इंडिकेटर का वर्क करेगा। सेकेंड मेथड आ गया आपको समझ में, क्विनॉइड थ्योरी जो है। अब आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका भी ले लिया होगा आशा करती हूँ। यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसी के साथ ये टॉपिक होता है कंप्लीट। अब इसमें हमारा एक टॉपिक और रह जाता है जो है साल्ट हाइड्रोलिसिस, इसको हम करेंगे हमारे नेक्स्ट टर्न पर। आज हम इसमें इतना ही करेंगे। आपके जो भी डाउट हैं आप इंस्टाग्राम पर क्लियर कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है physics underscore guru underscore India, इस पर मैसेज करके आपके जो भी डाउट्स हैं आप वहाँ से क्लियर कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए play store से टेलीग्राम इंस्टॉल करिए, सर्च करिए Physics Guru India और वहाँ से आपको चैनल मिल जाएगा और आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए बाकी करेंगे नेक्स्ट टाइम पर, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.